Unit vectors के बारे में और उन सभी यूनिट वेक्टर का एग्जाम्पल लेके प्लेनर वेक्टर के बारे में अभी तक हमने जो कुछ भी जाना, उन सभी डिस्कशंस और उस सभी इंफॉर्मे इंफॉर्मेशंस के बाद हमें एक कंक्लूजन को ऑलवेज रिमेंबर करना है। मतलब कि हमें उस कंक्लूजन को अच्छी तरह से हमने हमारे दिमाग में याद रखना है और वो कंक्लूजन क्या है, ये कंक्लूजन मैंने आपको यहाँ पे दे रखा है। When you use the unit vectors to write any equation of vector, मतलब कि आप जब भी किसी यूनिट वेक्टर का यूज करते हैं किसी वेक्टर के इक्वेशन को लिखने के लिए, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि एक प्लेनर वेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने क्या किया था, उस प्लेनर वेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने उसका प्रोजेक्शन एक्स एक्सिस के ऊपर लिया था, उसका प्रोजेक्शन वाई एक्सिस के ऊपर लिया था, और उन दोनों प्रोजेक्शन को जब हमने ऐड किया तो उसकी वजह से हमें एक स्पेसिफिक एक रिजल्टेंट वेक्टर मिला। तो वो जो रिजल्टेंट वेक्टर था, वो रिजल्टेंट वेक्टर क्या था, वो वेक्टर का एक इक्वेशन था। मतलब कि उस इक्वेशन को लिखने के लिए हमने क्या यूज किया था, आई कैरेट और जे कैरेट का। तो ये जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट क्या बताता है कि आप जब किसी वेक्टर का इक्वेशन लिखते हैं और कैसे लिखते हैं उस यूनिट वेक्टर का यूज करके, तो क्या होता है, you have to use addition between all the coordinate terms. मतलब कि उन दोनों टर्म्स को, क्योंकि वहां पे हमने टू डायमेंशन लिया था इसलिए मैंने आपको क्या बोला, दो टर्म। तो उन दोनों टर्म्स के बीच में हमें क्या करना पड़ता है, एडिशन की साइन को रिप्रेजेंट करना है। जैसे कि हमने वहां पे लिखा था, क्या लिखा था, four time I caret plus three time J caret. और बाद में जो लास्ट हमने एक एग्जाम्पल लिया था वहां पे हमने क्या किया था, वहां पे हमने कुछ इस तरह से कंसीडर किया था कि ए जेड और उसका हमने लिखा था के कैरेट, लेकिन वो कौन सी डायरेक्शन में था, नेगेटिव डायरेक्शन में, जिसकी वजह से हमने क्या किया, माइनस। और फिर बाद में हमने एक वाई डायरेक्शन कंसीडर की थी, उसमें हमने ये जो उसका मल्टीप्लायर था, मैग्नीट्यूड था, उसे हमने क्या लिखा, capital A subscript Y J caret, और इसकी वजह से जो भी वेक्टर बना था उसे हमने बोला था वेक्टर वी। तो कहने का मतलब क्या है कि इन दो टर्म्स के बीच में हमने क्या यूज किया था, प्लस की साइन को यूज किया था, क्योंकि ये जो रिप्रेजेंटेशन था वो रिप्रेजेंटेशन किसका था, दो अलग-अलग वेक्टर के एडिशन का रिप्रेजेंटेशन था। और अगर दो वेक्टर का आप एडिशन करते हैं तो जब आप यहाँ पे यूज वेक्टर का करते हैं तो आपको मिलेगा भी वेक्टर ही ना, क्योंकि आप जैसा यूज करते हैं वैसा आप फाइनल में गेट करते हैं।
तो यूज अगर वेक्टर का होता है तो फाइनल में जो प्रोडक्ट मिलेगी वो भी कैसी होगी, वेक्टर ही होगी। तो यहाँ पे आपको वेक्टर ही लिखना पड़ेगा और उस वेक्टर का आपने किया क्या था, एडिशन किया था, मतलब कि उन दोनों का क्या किया था, एक दूसरे के साथ आपने ज्वाइंट करके उसको ऐड किया था। तो ऐड करने की वजह से आपको यहाँ पे क्या लिखना पड़ता है, प्लस की साइन को भी लिखना पड़ता है। तो कहने का मतलब ये था कि जब आप किसी वेक्टर के इक्वेशन को लिखते हैं तो वहां पे आपको दो कंपोनेंट्स के बीच, कंपोनेंट से मेरा मतलब ये है कि आई कैरेट, उसके आगे का मैग्नीट्यूड और उस मैग्नीट्यूड की स्पेसिफिक साइन, चाहे फिर वो प्लस हो या फिर माइनस, ये जो तीनों का कॉम्बिनेशन है, मतलब कि plus three time I caret, तो ये है यूनिट वेक्टर, ये है मैग्नीट्यूड और ये है उसकी रिस्पेक्ट डायरेक्शन। ये जो तीनों का कॉम्बिनेशन है उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम बोलेंगे सिंगल कंपोनेंट, क्योंकि ये पूरा का पूरा किसको रिप्रेजेंट करता है, एक्स एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है। तो इसे हम बोल सकते हैं कि एक्स एक्सिस का ये कंपोनेंट है। तो ये जो सभी कंपोनेंट्स है, पहला कंपोनेंट, दूसरा कंपोनेंट और लास्ट में आने वाला तीसरा कंपोनेंट, इन तीनों तीन कंपोनेंट के बीच में आपको क्या यूज करना है, ऑलवेज एडिशन की साइन को यूज करना है। तो ये किसके बारे में था, ये था वेक्टर इक्वेशन के बारे में। लेकिन जब आप किसी स्केलर इक्वेशन के बारे में बात करते हैं, but if you are writing the scalar form of that vector you need to use only comma. Comma मतलब कि ये जो हम यहाँ पे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में करते हैं ये यहाँ की बात है। तो फिर से मैं स्टेटमेंट बताता हूँ, but if you are writing the scalar form of that vector you need to use only comma between all the coordinate terms. मतलब कि अगर आप उस वेक्टर का कार्टेशियन फॉर्म लिखते हैं तो क्या होगा, उस कार्टेशियन फॉर्म में आपको इन दोनों के बीच में क्या लिखना है, इन दोनों के बीच में आपको कोमा रिप्रेजेंट करना है। क्योंकि आप कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में क्या करते हैं कि यहाँ पे अगर आपके पास कोई एक कार्टेशियन कोऑर्डिनेट आता है, मतलब कि कंसीडर कीजिए कि ये है थ्री कोमा टू, तो आप क्या करते हैं, इसे कंपेयर करते हैं एक्स और वाई के साथ। फिर एक्स में आप क्या करते हैं तीन, मतलब कि ये हो गया आपका तीन, और वाई में आप क्या करते हैं दो, तो वाई में ये हो गया दो। इन दोनों को मतलब कि एक्स पे यहाँ पे एक परपेंडिकुलर लाइन, वाई पे यहाँ पे एक परपेंडिकुलर लाइन, और इन दोनों को कनेक्ट करके ये जो आपको पॉइंट मिलता है उसे आप क्या बोलते हैं, थ्री कोमा टू। तो यहाँ पे आपने कोमा यूज किया, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपने कोई भी एक्स एक्सिस के प्रोजेक्शन वेक्टर का यूज नहीं किया है और ना ही आपने यहाँ पे वाई एक्सिस के प्रोजेक्शन का यूज किया है, क्योंकि ये तीन और दो वेक्टर फॉर्म है ही नहीं। ये तीन और दो क्या है, ये सभी स्केलर फॉर्म है। आपने यहाँ पे कहीं पे भी आई कैरेट या फिर जे कैरेट को नहीं देखा होगा, क्योंकि अभी तक आपने मैथमेटिक्स में जो भी जियोमेट्री देखी थी वो सभी जियोमेट्री कौन सी थी, वो थी स्केलर जियोमेट्री, क्योंकि वहां पे आपने वेक्टर का यूज नहीं किया था। नाइन्थ स्टैंडर्ड या फिर टेंथ स्टैंडर्ड में जो भी आपने ग्राफ बनाए हैं वो सभी ग्राफ स्केलर फॉर्मेट में थे, इसी वजह से आप कार्टेशियन कोऑर्डिनेट को कोमा के साथ रिप्रेजेंट करते थे, थ्री कोमा टू या फिर अगर जेड एक्सिस आती है तो कोमा फोर। तो ये जो सभी रिप्रेजेंटेशन था वो क्या था, वो था स्केलर फॉर्मेट था और ये था कार्टेशियन कोऑर्डिनेट का रिप्रेजेंटेशन। लेकिन जब आप इसी कार्टेशियन कोऑर्डिनेट को आप वेक्टर बना के रिप्रेजेंट करते हैं तो वेक्टर बनाने के बाद आपको क्या करना पड़ता है, आपको यहाँ पे यूनिट वेक्टर लेना पड़ता है, उस यूनिट वेक्टर को उतने टाइम मल्टीप्लाई करना पड़ता है और मल्टीप्लाई करने के बाद आपको क्या मिलता है, उस स्पेसिफिक एक्सिस का एक कंपोनेंट मिलता है जिसे आप लिखते हैं कि प्लस थ्री आई कैरेट। तो ये जो प्लस है, थ्री है और आई है, ये तीनों बनके क्या बनाते हैं, एक एक्स एक्सिस का कंपोनेंट बनाते हैं। तो आप यहाँ से एक फिगर को देखिए और इस फिगर का ये जो आपका ब्लू वेक्टर है, इस वेक्टर को आप इक्वेशन बनाने की कोशिश कीजिए तो ये जो आपका इक्वेशन बन के आएगा वो बन के आएगा ये, और इसी वेक्टर का ये जो आपका हेड है उस हेड का अगर आप सिर्फ और सिर्फ कार्टेशियन कोऑर्डिनेट चेकआउट करते हैं तो उस कार्टेशियन कोऑर्डिनेट को आप क्या बोलेंगे, उसे आप बोलेंगे scalar form of that equation, जो कि बन के आएगा ये इक्वेशन। तो मैं आपका काम थोड़ा सा आसान कर देता हूँ और यहाँ पे आपको बताता हूँ कि ये है एक्स एक्सिस का एक्स कैरेट, या फिर आप इसे ये बोलिए जी कि आई कैरेट है। तो ये एक्स एक्सिस के ये जो सिंगल यूनिट वेक्टर का कैरेट है उसे आप दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब कि इतना डिस्टेंस, तो ये क्या बन जाएगा टू टाइम आई कैरेट, जो कि इस वेक्टर का क्या है, नीचे का प्रोजेक्शन है। तो उसका पहला कंपोनेंट क्या आएगा, टू टाइम आई कैरेट या फिर टू टाइम एक्स कैरेट। और इसी वेक्टर का ये जो वाई एक्सिस के ऊपर का, अ, यूनिट वेक्टर है ये क्या है, वाई कैरेट, या फिर इसे आप लिख लीजिए कि ये क्या है, जे कैरेट है। और ये जो आपका ब्लू वेक्टर है, इस ब्लू वेक्टर को अगर आप यहाँ पे प्रोजेक्शन लेते हैं तो वो प्रोजेक्शन कितना बना बन के आता है, अराउंड वन पॉइंट डबल थ्री, मतलब कि ये जो आपका पूरा यूनिट है ना, इस पूरे यूनिट का ये जो क्या है वो तीसरा भाग है। इसकी वजह से हम क्या लिख सकते हैं, one point three times J caret. और ये दोनों पॉजिटिव में होने की वजह से इसके आगे क्या है, प्लस और प्लस। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन दोनों वेक्टर का वेक्टर एडिशन होने की वजह से यहाँ पे क्या है, two time I caret plus one point three time J caret. तो ये क्या था, इस कंडीशन का, मतलब कि इस फिगर का vector form of that equation था। लेकिन अगर आप यहाँ पे इसी वेक्टर का स्केलर फॉर्म लिखना चाहते हैं, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ कार्टेशियन कोऑर्डिनेट लिखना चाहते हैं, तो वो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट किस तरह से बनेंगे, तो यहाँ पे देखिए ये और ये, इन दोनों लाइन को जब आप यहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं तो ये क्या है, एक्स एक्सिस में ये लाइन टू यूनिट पे इंटरसेक्ट करती है, ये इसलिए यहाँ पे क्या बनेगा टू, फिर बाद में क्या लिखेंगे, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट होने की वजह से कोमा।
और यहाँ पे y में फिर से 1.3, 1.3। तो ये जो बन के आएगा वो क्या होगा, इस वेक्टर का, लेकिन इसे वेक्टर तो नहीं बोल सकते क्योंकि ये यहाँ पे क्या बन के बन जाता है, यहाँ पे स्केलर का फॉर्म बन जाता है। तो ये जो आपका कार्टेशियन कोऑर्डिनेट बनता है जिसे आप क्या बोलते हैं, scalar form of the equation. तो आपको जो बात याद रखनी थी वो ये थी कि जब आप वेक्टर में आई कैरेट, जे कैरेट और के कैरेट का यूज करते हैं तो आपको विदाउट फेल, मतलब कि भूले बिना यहाँ पे क्या करना है, उन सभी कंपोनेंट्स के बीच में प्लस की साइन यूज करनी है। और अगर आप उसके स्केलर फॉर्म को लिखते हैं, जो कि आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड और टेंथ स्टैंडर्ड में ग्राफ ड्रॉ करने के लिए अच्छी तरह से प्रैक्टिस की हुई है, तो उसे आप क्या बोलेंगे, स्केलर फॉर्म या फिर कार्टेशियन फॉर्म। और उसे लिखने के लिए आप सभी कंपोनेंट्स के बीच में कोमा यूज करेंगे। तो I hope कि आपको ये जो वेक्टर के बारे में, मतलब कि यूनिट वेक्टर्स के बारे में याद रखने वाली सबसे इंपॉर्टेंट टर्म थी, वो टर्म आपको यहाँ पे अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको थ्री डायमेंशन जियोमेट्री का एक एग्जांपल दे देता हूँ या फिर उसका एक इमेज बता देता हूँ कि ये जो एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस में यूज होने वाले यूनिट वेक्टर्स है, वो यूनिट वेक्टर किस तरह से हम यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने है टू डायमेंशन का एक बड़ा सा ग्राफ। यहाँ पे एक्स की प्लस डायरेक्शन भी है, एक्स की माइनस डायरेक्शन भी है, वाई की प्लस डायरेक्शन है और वाई की माइनस डायरेक्शन भी है, और ये बीच में है उसका ओरिजिन। तो यहाँ पे मैंने जो आपको ये फिगर दे रखी है, ये फिगर में आप देख सकते हैं कि एक्स एक्सिस का ये जो ग्रीन का एरो है, वो ग्रीन का एरो क्या है, एक्स एक्सिस का आई कैरेट है। फिर ये जो वाई एक्सिस का ब्लू कलर का ये जो एरो है, ये है ब्लू कलर का एरो रिप्रेजेंट करता है वाई एक्सिस के यूनिट वेक्टर जे कैरेट को। और ये जो के कैरेट है, मतलब कि जेड एक्सिस का रेड कलर का ये जो स्मॉल एरो है, इसे आप बोल सकते हैं जेड एक्सिस का यूनिट वेक्टर के कैरेट। तो ये जो फिगर है, ये फिगर आपको ये बताती है कि तीन डायमेंशन में आप अलग-अलग यूनिट वेक्टर को किस तरह से यहाँ पे लिख सकते हैं। तो अगर मैं आपको यहाँ पे कोई भी इक्वेशन जनरली दे देता हूँ तो उस इक्वेशन को बनाने के लिए आप यहाँ पे किस तरह से उसे जियोमेट्री में रिप्रेजेंट करेंगे। यहाँ तक का ये जो यूनिट वेक्टर के बारे में मैंने जो आपको अलग-अलग एक्सप्लेनेशन दिया, यहाँ पे मैंने आपको कंपोनेंट के बारे में बात की, अलग-अलग सिंगल एक्सिस का unit vector I caret, J caret और के कैरेट किस तरह से लिख सकते हैं, ये मैंने आपको अच्छी तरह से बता दिया। प्लेनर वेक्टर का इक्वेशन किस तरह से बन सकता है ये भी मैंने आपको बता दिया। तो यहाँ पे जो कोई भी इंपॉर्टेंट डिस्कशंस थी, इंपॉर्टेंट टर्म्स थी अबाउट यूनिट वेक्टर्स, वो आपको मैंने अभी तक के लेक्चर में बता दी है। आपको ये अच्छी तरह से याद रखनी है। और प्रीवियस स्लाइड में मैंने जो आपको बताया था, ऑलवेज रिमेंबर कि कार्टेशियन कोऑर्डिनेट को कोमा के साथ रिप्रेजेंट किया जाता है और किसी भी वेक्टर को लिखने के लिए आपको क्या यूज़ करना पड़ता है, आपको यूज़ करना पड़ता है addition sign between the all components.
तो आई होप कि आपको अच्छी तरह से ये सभी बात समझ में आ गई है। अगर आपको कोई क्वेश्चन है, अगर आपको कोई क्वेरी है, तो आप उस क्वेश्चन या फिर उस क्वेरी को इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं आपको वहीं से उसका आंसर देने की कोशिश करूंगा। So thank you so much for watching this video.